उनका मैसेज बैसी के थूँ आया था आज से हफ्ता पहले कि वो बुर्द्वारा सीजगन साहीब विजिट करना चाहते हैं आज सुवेरे का समय देख हुआ था कल एक दफ़ा प्रोग्राम कैंसल हुआ लेकिन सुवेरे साड़े छे मजए दुबारा मैसेज आया कि वो आएंगी जहां वो गुरु देख भादर के स्थान पे रत्मस्तक होने के लिए आये वहाँ पे गुरु का शीरवाद दिया और मर्यादा के हम साथ उनको वहाँ पे सम्मानिक भी किया गया लंगर हौल में गए उन्होंने लंगर फकाया भी गुरु के आगे अरदास करी नत्मस्तक हुए तो हमने इस मौके को जो हमारी प्राब्लम है बार के सिखों की उसको उनके नोटिस में उनके ध्यान में लाना चाया इस वकट औरलियन स्टेट में बावन कैदी जो हैं हिंदुस्तान से जो तालुब रखते हैं सौ से जादा हैं और ये कैदी कोई क्राइम करके भी गए हैं, ये कैदी हैं जो वीजा की वज़े से, वहाँ पे सिंदर्शिक की वज़े से उनको ख्रास्थ में लिया गया है। हमने ये इशू उनके साथ उठाया और ये इशू के लिए उन्होंने इमिजेट लिए हमा उनके साथ अमेरिकन वैजडर टू इंडिया उनके लोटेस में लाए और उनको बोला गया कि हवें टाइम दीजी और हमें उनने बोला कि बैरे को डिटेल्टा wrapped representation दीजिये, मैं अपने आफिस के थूँ जरूर इन लोगों की मदद करूंगी जो मैं कर सकी हूँ और इसके इलावा क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू था इसके इलावा जो और वहां के हमारी प्राप्लम्स हैं इडेंटिटी को लेके या वहां पे जितने भी हमारे इशू को लेके प्राप्लम्स है ये सारी बात हमने उनसे डिसकस करी और हमें इस बात की खुशी है कि उन्होंने इस बात को पॉस्टिब लिया और उसी वक्त उन्होंने बहतर साथ से बोला कि हमारे को समय दिया जाए और हमारा डेलिजेशन उनको मिलने जाएगा। कर लिया मंडे का हमारा समय होगा हम ये रेप्रिजेंटेशन लेके जाएंगे ताकि जो भी वहाँ पे हिंदोस्तानी हैं सिख हैं पंजाबी हैं या कोई भी और स्टेट के लोग वहाँ पे फसे हुए हैं उनको लीगल एड मिलना चाहिए अमेरिकन कनून के साथ से जो उनका राइट है वो राइट उनको मिलना चाहिए ताकि वो अपने केश को प्रिजेंट कर सके और मैं समझता हूं कि निखेली जो है उसकी दूट हिंदोस्तान से है और आज उनके आने से जहां वो ग्रूप को नत्मस्तक हुए हैं हमने अपना कॉस्ट जो ये कहा जाए कि इस में निखेली जूर इस शिशू को लेकर आएगी और हम शिरीमती शिश्मा सवराजजी से भी आपाट्मेंट बागी है हमने ताकि गर्वर्मेंट भी गर्वर्मेंट लेवल के ओपर अमेरिका से इस शिशू को बड़ पाएगी तो पाल्स रक्सेस ने दिया जा रहा तो चैनल केनी को करेंगे हाञी को डिब कॉश सिक मिलकर ही हमारी कॉशिस हमारी पूरी कोशिश रहागी तो और वबावन हंदोस्तानी जो हैं वह जलती जियत से बाहरा है । झाल झाल